सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी नर्सिंग वालों के लिए कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 4500 पदों पे बम्पर भर्ती यहाँ पे आ चुकी है। जैसा कि ऑफिशियली न्यूज़ आप देख पा रहे होंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पे भी इसका अपडेट आ चुका है। चलिए आपको प्रूफ यहाँ पर दिखा देते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर आकर जैसे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं, नोटिस में आपको दिख जाएगा, इसके एडवर्टाइजमेंट में आपको दिख जाएगा application invite post requirement community health officer. ये देखिए, ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे आ चुका है और 4500 पद आपके रहने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन फॉर्म APPLY कर सकता है, यानी कि एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है, सैलरी आपकी क्या रहने वाली है, फॉर्म का फीस क्या रहने वाला है, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहने वाला है, जॉब का लोकेशन क्या रहने वाला है, सारी जानकारी आपको सिर्फ इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए यहाँ पर नोटिफिकेशन को ओपन कर लेते हैं और ये नोटिफिकेशन आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे हर जगह दिखाई देगा। और मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि थर्ड वीक ऑफ जून तक ये 4500 पदों वाली वैकेंसी आपके लिए आ जाएगी, लेकिन बहुत सारों को ट्रस्ट यहाँ पे नहीं हुआ था। अब तो ट्रस्ट हो गया होगा, अब तो मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दिया, रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ एक बार ताकि आपको और ट्रस्ट हो। ये देखिए, ये बिहार स्टेट में कंडक्ट होने वाली है, जहाँ पे सभी विद्यार्थी फॉर्म APPLY कर सकते हैं। ये देखिए, ये देख लो आप, ये पहले कैंसिल हो गई थी लेकिन मैंने बोला था कि ये फिर से आएगी, तो ये फाइनली यहाँ पे आ चुकी है और इसका पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पर देख लेते हैं। सी एच ओ बनना तय है आपका, क्योंकि यहाँ पर number of post, number of vacancy बहुत ही ज़्यादा है। सो अगर आपको भी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर अधिकारी बनना है तो अवश्य फॉर्म APPLY कर देना। ये रहा इसका पूरा नोटिफिकेशन, जहां पर आप साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि चालीस हज़ार आपका सैलरी यहाँ पे रहने वाला है मंथली, तो अच्छा खासा वेतन है। और कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए देखो यहाँ पे कैटेगरी वाइज पोस्ट रहने वाली है। ईबीसी का 1345 और बीसी का आप देख सकते हो, बीसी मेल फीमेल सबका अलग-अलग रहने वाला है, एससी का, एसटी का, टोटल करके 4500 पोस्ट। अब बात आती है कि फॉर्म कौन-कौन भरेंगे। बीएससी नर्सिंग वाले इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा देखो आपका या तो आईएनसी से रजिस्ट्रेशन हो रखा हो या फिर स्टेट से हो रखा हो, यानी कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, चाहे आप राजस्थान के हो, मध्य प्रदेश के हो, यूपी के हो, बिहार के हो, दिल्ली के हो, आप कहीं के भी हो, फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा अगर आपने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी भर सकते हो। इसके अलावा अगर आपने जीएनएम कर रखा है, ये देखिए जीएनएम वालों के लिए भी मौका मिला हुआ है।
इतना कुछ आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही है ना इस बार, बहुत ही ज़्यादा। फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो आपको पता है ना कि सी सी एच के कोर्स होते हैं, वो कर रखा है तो भी भर सकते हो। ये पूरा क्राइटेरिया इस बॉक्स में आप देख पा रहे होंगे। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पे बहुत ही शानदार आपका रखा गया है, यानी कि एज लिमिट को लेके कोई भी इशू नहीं आने वाला। मैक्सिमम एज लिमिट ये देखिए, ए डब्ल्यू एस का फोर्टी टू ईयर, मेल का फीमेल का forty five, B C M B C वालों का फोर्टी फाइव है ना, बहुत ही ज़्यादा रखा गया है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। यानी कि अगर आपने काफ़ी बार अटैम्प्ट किया है ना, कोई इशू होने वाला यहाँ पे नहीं है। B S nursing, post B S nursing, G N M वालों को सबसे बड़ा मौका। और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि एनी स्टेट नर्सिंग काउंसलिंग, यानी कि किसी भी नर्सिंग काउंसलिंग से आपका रजिस्ट्रेशन हो रखा हो, फॉर्म डाल सकते हो। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फीस की। कैटेगरी वाइज अलग अलग रहने वाला है। A W S B C, E B C का देखो यहाँ पे मेल का फाइव हंड्रेड, फीमेल का two fifty, S C S T वालों का देखो यहाँ पे मेल का टू फिफ्टी, फीमेल का two fifty, female P W B D का टू फिफ्टी। ये देखिए पूरा अपडेट आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। बिहार हेल्थ सोसाइटी द्वारा आज दिनांक 19 जून को कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 4500 पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इच्छुक उम्मीदवार एक जुलाई से एक जुलाई से आवेदन प्रक्रिया में शामिल हो सकेंगे। तो फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे आपके? एक जुलाई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है नोट डाउन कर सकते हो, S H S dot Bihar dot government dot in. इस वेबसाइट से फॉर्म आपको भरना होगा। और एक जुलाई को सुबह दस बजे से फॉर्म स्टार्ट होंगे। कितनी बजे से? दस बजे से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। और लास्ट डेट इक्कीस जुलाई रहेगी, यानी कि इक्कीस जुलाई इसका क्लोजिंग डेट, अंतिम डेट रहने वाला है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि आपका सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहेगा। क्या यहाँ पे सीबीटी बेस एग्जाम होगा या ओ एम आर सीट यानी कि ऑफलाइन एग्जाम होगा या इंटरव्यू होगा, सिलेक्शन होगा कैसे? तो सिलेक्शन प्रोसीजर का भी अपडेट हम आपको बताने वाले हैं। देखो मैंने पहले बोल रखा है कि ये चैनल पूरा नर्सिंग वालों के लिए, पैरामेडिकल वालों के लिए, फार्मेसी वालों के लिए बना हुआ है। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, क्योंकि अपडेट सारा हम आपको देंगे, एक परसेंट भी मन में डाउट आपके नहीं रहेगा। सिलेक्शन देखो, इन पदों पे भर्ती के लिए कैंडिडेट का यहाँ पे इंटरव्यू होगा और फिर उसे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। शॉर्ट लिस्ट में नाम आने के बाद उम्मीदवार का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, यानी कि बस आपका इंटरव्यू होने वाला है, सीधी भर्ती है। अगर इंटरव्यू आपका अच्छा खासा चला गया तो समझो आपकी वहीं पे सरकारी नौकरी लग गई।
इंटरव्यू में किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तो वो वाला वीडियो भी आपको मिल ही जाएगा कि इंटरव्यू में आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा। तैयारी भी हम करवा देंगे क्योंकि सरकारी नौकरी आपको लगवाना है कैसे भी करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप आयु सीमा देख सकते हो, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पदों पे आवेदन के लिए उम्मीदवार की आयु सीमा कम से कम 21 साल और अधिकतम सैंतालीस साल रखा गया है। और इसके अलावा आरक्षित वर्ग के लोगों का आयु सीमा में छूट दी जाएगी। तो आराम से यहाँ पे एज लिमिट आपका कोई इशू नहीं होने वाला। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर फॉर्म कहाँ से भरना है, तो देखिए एस एच एस बिहार आपको टाइप करना है, ये वेबसाइट आपको दिख जाएगी S H S Bihar government dot in वाली। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। नीचे जैसे आप आओगे तो यहाँ पे विज्ञापन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे। और यहीं पर आपको एक जुलाई को, एक जुलाई को आपको यहाँ पे लिंक दिख जाएगा फॉर्म का, क्योंकि एक जुलाई को ही लिंक एक्टिवेट होने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नीचे भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, यानी कि अब जाके ये भर्ती यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है एक जुलाई से। ये पूरा मेंशन किया हुआ है कि ऐसे ऐसे आपको अप्लाई करना होगा एक जुलाई 2024 से 21 जुलाई 2024। तो चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तो एक जुलाई को वीडियो आएगा हमारा कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, तो आपको मिल जाएगा। बाकी चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो और भी वैकेंसीज नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी की आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।